दोस्तों, मैं हूं सब्यसाची और XtraTime के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। क्या भारत को अपना नया शेन बॉन्ड मिल चुका है? अब शेन बॉन्ड के बारे में मैं क्यों बता रहा हूं? शेन बॉन्ड के बारे में इसीलिए बता रहा हूं, एक लड़का है जिसका नाम है Mayank Yadav, उम्र 21 साल, Delhi के होकर वो रणजी ट्रॉफी खेलते हैं और इस साल IPL में उनका डेब्यू हुआ। जी हां, मैच था Lucknow Super Gaints और Punjab Kings के बीच। लखनऊ के एकाना स्टेडियम में मैच था। उसमें कोच जस्टिन लैंगर ने Mayank Yadav को ग्राउंड में उतरने का मौका दिया और पहली मौका में, पहले ही मौके में उन्होंने चौका मार दिया। जी हां, बैट से नहीं बॉल से। तीन ओवर में 27 रन और तीन विकेट। ऐसा खास प्रदर्शन काफी सारे बॉलर्स करते हैं, लेकिन बात क्यों कर रहे हैं? बात इसीलिए कर रहे हैं Mayank Yadav के पेस के बारे में। जी हां, एक सौ पचपन दशमलव आठ शून्य, जी हां, इसी गति से उन्होंने गेंदबाजी की है। एक गेंद था उनका जिसका स्पीडोमीटर है एक सौ पचपन दशमलव आठ शून्य, यानी कि इस साल के IPL के सबसे जो, अ, तेज गेंद है वो फेंका है Mayank Yadav ने। अब सब हक्के बक्के रह गए उनके परफॉर्मेंस है, क्योंकि मैच एक टाइम था जब लग रहा था Punjab Kings आराम से मैच जीत जाएगी, चेस कर देगी, लेकिन 10 ओवर के बाद Mayank Yadav गेंदबाजी करने आते हैं और पूरे मैच का जो सिनारियो है वो अपने हाथों से चेंज कर देते हैं। तीन विकेट लिए वो, और तीन विकेट में कौन-कौन है? जॉनी बेयरस्टो जो कि ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे, प्रभसिमरन सिंह जिन्होंने Punjab Kings से होकर पिछले साल सेंचुरी किया था, जितेश शर्मा जो कि इंडियन टी जो कि इंडियन टी ट्वेंटी टीम में लगातार खेल रहे हैं। तीनों विकेट वो निकाले और ऐसे निकाले, ऐसे गेंदबाजी किया लगातार गति से, जिसके बाद ब्रेटली से लेकर शेन बॉन्ड सब उनकी वाहवाही कर रहे हैं। अब उनके परफॉर्मेंस के बारे में थोड़ा सा और चर्चा किया जाए। Mayank Yadav ने उस मैच में कुल 24 गेंद फेंकी, जिसमें 8 गेंद था 150 किलोमीटर से ज्यादा गति के और 9 गेंद था 145 किलोमीटर की ज्यादा गति से। तो आप समझ सकते हैं कैसे वो अपने जुझारूपन से परफॉर्मेंस कर रहे थे और विपक्ष के जो बैटर है उनको डरा रहे थे। क्यों ये बात कह रहा हूं? क्योंकि मैच के बाद, मैच हारने के बाद शिखर धवन ने कहा है, ये भैया ये तो आउट ऑफ सिलेबस था हमारे लिए, हम लोग ने कभी सोचा ही नहीं था Mayank Yadav बोल के एक लड़का आएगा और लड़का आके हम लोग को अकेले हरा के चला जाएगा। बड़ा दिलचस्प कहानी है। ये उनका पहला साल है खेलते हुए। महज 20 लाख रुपए में उनको ऑक्शन से एलएसजी लिया था पिछले साल, लेकिन वो hamstring इंजरी से जूझ रहे थे, नहीं खेल पाए।
और उतना खास मतलब उनका ग्लोरीफाइड डोमेस्टिक करियर भी नहीं है। फर्स्ट क्लास मैच Delhi के लिए बस एक ही फर्स्ट क्लास मैच खेले और उनमें से उनको मिला था दो विकेट। सत्रह लिस्ट मैच, मतलब विजय हजारे या जो वनडे मैच होता है, हमारे जो डोमेस्टिक वनडे मैच होता है, उनमें से उनको मिला था चौंतीस विकेट। और टी ट्वेंटी, हालांकि IPL का पहला मैच है तो उन्होंने इससे पहले सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के ग्यारह मैचेस खेले थे जिसमें उनको मिला था पंद्रह विकेट। तो उतना उनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन रॉ पेस है। और सबसे बड़ी बात, ब्रेटली और शेन बॉन्ड जैसे खिलाड़ी क्यों उनके तारीफ कर रहे? तारीफ इसीलिए कर रहे, मयंक के पास सिर्फ गति नहीं है, उनके लाइन लेंथ भी बहुत अच्छा है। इन स्विंग और आउट स्विंग दोनों वो करने में सक्षम है। और उमरान मलिक के साथ उनका जो डिफरेंस है वो सबसे बड़ा डिफरेंस है। उमरान मलिक के पास गति तो उमरान के पास गति तो है, लेकिन लाइन लेंथ भी अच्छी नहीं है। लेकिन मयंक के पास लाइन लेंथ भी है, जो सबसे बड़ी बात है। हालांकि ये पहला मैच है IPL का, उनका डेब्यू था, आगे और खेलना है, आगे जाके और बड़े-बड़े बल्लेबाजों के खिलाफ उनको बॉलिंग डालनी है, तब जाके कैसे परफॉर्म करते हैं। इसी IPL में विराट कोहली को, विराट कोहली के अगेंस्ट में उनको बॉलिंग डालनी है, रोहित शर्मा के अगेंस्ट में बॉलिंग डालनी है, तब जाके वो कैसे परफॉर्म करते हैं, ये देखने लायक चीज होगा। और मयंक के बारे में एक मजेदार चीज और बताता हूं। जब मैच चल रहा था तो कमेंटेटर बता रहे थे, क्या ये सूर्य कुमार यादव के भाई है, छोटे भाई है, क्योंकि मयंक का जो कदकाठी है या, या हेयर स्टाइल है या जैसे बा, बात करते हैं या जैसे, जैसे चलते हैं, जैसे लगता है सूर्य के छोटे भाई है, लेकिन बॉलिंग के स्टाइल शेन बॉन्ड जैसा। Mayank Yadav इस IPL में कैसे परफॉर्म करते हैं, कैसे उभर के आते हैं और, और क्या-क्या कारनामा करते हैं, उस चीज पर हमारी नजर रहेगी, XtraTime की नजर रहेगी। और हम लोग बात करेंगे सिर्फ मयंक के बारे में नहीं, IPL के दूसरे मैचेस के बारे में, दूसरे इंसिडेंट्स के बारे में, दूसरे अच्छी अच्छी कहानियों के बारे में। तो आप लोग देखते रहिए XtraTime. अगर ये वीडियो को अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
This is extra time. Extra time.